मद्यप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और राजिसभा सांसर दिगवजे सिंग मुश्किलों में घिर सकते हैं। दिगवजे सिंग जिन्होंने प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी के वीदी शर्मा के खिलाफ अमर्यादित शक्दो का स्यमाल किया था। अब इस पर बीजेपी जिला अध्यक्ष सुमित पचौरी ने शिकायत दर्ज करवाई क्राइम ब्रांच में दिगवजे सिंग की गई। उनके खिलाफ FIR दर्ज करने की मांग की गई। वीजे सिंगी मुश्किले बढ़ सकती हैं यह तस्वीर आप दिखें। उस दौरान की है जब क्राइम ब्रांच के दफ्तर पहुंचे थे पीजेपी का पूरा प्रतिने धी मंदल और दिखें शुकायती आविदन सौपा क्य की के टिपणी को लेकर शुकायत दर्ज करवाई साथी कारिवाई की मांग की क्या कुछ कहा था दिखुजर सिंग ने वो आप सुनिये माननी बीनी शर्मा यदे मुझे आतनवातियों का यमायती मानते हैं तो उनकी नकुसंता पर मुझे दिराशा हुती है कि जो व्यक्ति सरकार में ट्रिपल एंजिल सरकार के राज नगर पाले का नगर दिगर वो मुझे आतनवाति का सायोगी मानता है तो वो नपुसंग है कि नहीं कुछ भी कह सकते हैं कि उम्र भी जादा हो गई है कि दिगुजे सिंग्जी ने मुझे गाली देने से पहले जो बोलावो में तकुण था कि भारती जनता पाटी पंच सरपंच पारज़त बिढ़ान सवा लोक सवा समय भारती जनता पाटी आ गई है तो यह उनकी जो मन की पीड़ा है यह उन्हे मुझे लगता है गुस्सा दिलाती है मद्वर्देश की जनता का असिरवाद है और भाज़पा के कार्यकरताओं की पाकत है जिसके बल पर मैं खड़ा होता हूँ तो आपने देखा तस्वीरे और वो बयान भी आपने सुन लिया क्योंकि सुमित पचौरी के नेतरत में ही बीजेपी का प्रतिनेधी मंदल क्राइम ब्रांच के दफ्टर पहुचा था शिकायती आविदन दिया एफ आयर की मांग की गई बीजेपी का यह कहना है कि दिगव काय दर्सकरवाने क्या अब मुश्किलें बढ़ सकती है दिगविजे सिंग के इस मामले में और जाहिर सी बात है कि बीजेपी के प्रदेश अदक्षपा अगर टिपणी की गई है तो कारे करता है इस मुद्दे को छोड़ेंगे नहीं इतनी आसानी से अच्छी जैबर को सही का आपने क्योंकि जस तरीके से पूर्ब मुख्यमत्री दिगविजे सिंग का बयान आया है और अभी मातिप्रदेश में जस तरीके से बायान बाजी को लेकर सियासी संग्राम चड़ा हुआ है उसमें एक नया मोड आ गया है जाया क्योंकि जो बीज कराई है क्राइम ब्रांच में जो ग्यापन है वो भी सौपा किया है और इस पूरी मामले में जो क्राइम ब्रांच है उनका यही कहना है कि फिलहाल ग्यापन दिया था जो कि स्वीकार कर लिया क्या है और अब इस पूरे मामले में जार्च कराई जा रही है और जो भी भारत भारती जनतापार्टी प्रदेश अत्यक्ष का अपमान हुआ है और तमाम जो कारी करता है उनकी भावनाई आहत हुए हैं आप देखने यही होगा कि इस पूरे मामले में जुस तरीके से जाच की जारी उसके बद क्या कुछ क्रैम रांच की तरफ से भारती नय सहता के अनुस सार कारवाई की जाएगी जया बहुत धन्यवाद आपका रंजना लेकिन निश्चुत